उत्रप्रदेश के उप मोखे मंतरी केशो प्रसाद मौरे ने कहा कि सपा अध्यक्ष अखिलेश यादो चुनाओं में हार की गबराहट और बॉखलाहट में चुनाओ आयोग पर भी अशोभनिय टिपनी कर रहे हैं इन दस्माच का भी इंतिजार नहीं किया जोसी दिन मतगर ना होगी और अपनी आदत से मजबूर पहले ही EVM पर सवाल उठाने शुरू कर दिये कामेवापसी कर रही है उसके बाद उनके गुंडे उनके अपराधी उनके तथाकति गडबंदल करने वाले जो उनके साथी सहयोगी है वो सब भौकलाए हुए और उनके आरोप निशित तोर से महोर को खराब करने की कोशिस है यादो जी मैं आप से पहना चाहता हूं धहर किसी अनिकारी के उपर आरोप लगाना आयोग के उपर आरोप लगाना या सोभा नहीं देता है उत्तर प्रदेश में पहली बार सांत्यपूर्ण से चुनाव कराने के लिए मैं सबसे पहले चुनाव आयोग को पुलिस और प्रशासन को और जनता का धन्यवाग करता हूं त आपने लोकतंत्र को बचाने के लिए आखरी तुनाव बताया और इसके खिलाब प्राव्णती करने लाएं गुंडों, अपरादियों, माफियों से बचाने की कोशिज किया है, इसके कारणाज उत्तर प्रेज का एक अच्छा माहौल है, लोग सुरच्छा चाहते हैं, लोग विकास चाहते हैं, गरीबों के साथ जो योजनाएं उन तक पहुंचनी चाहिए, डबल इंजन की सरकार की मा पहुंची है, उससे लोग खूस हैं, इसलिए भारती जन्ता पार्टी और गटबंदन के हमारे प्रत्यासियों को समर्थन दिये हैं, एक जिक पोल से की अच्छे नतीजे, जब एक चुबल में जब गिनती होगी, तब भारती जन्ता पार्टी गटबंदन के पच्छ में आ का, बंद करो प्रयास 22 में, करना प्रयास 27 में, क्योंकि साइकल गई 29 में, जन्ता नहीं आपकी साइकल को 29 में बेच दिया है, जन्ता ने नकार दिया है, जातीवार की राजनिती करने वाले, ब्रश्टाचार की राजनिती करने वाले, गुंडों के बल पर राजनिती करने वाले मुस्लिम कुष्टी कर्ड़ की राजनीती करने वाले जब चुराओ हार की इस्तिती में पहुंच जाते हैं थी